गाइज हम लोगों के साथ अभी प्रैंक हो गया हम लोग उल्टा ट्रेन में बाट गया थे और वापस इस साइड आना पड़ा है हलो गाइज वेलकम टू माइज न्यू ब्लॉग तो आज मैं जाने वाला हो कोलकता तो वहां गाइज गूमने के लिए जा रहे हैं तो रात का ट्रेन है लगवग छे साड़े छे हो जाके तो आगे चलते हैं आप लोगों को दिखाएंगी क्या कुछ होने वाला कोलकता में तो चलते हैं गाइस कोलकता है कि अब कलकता इस्टेशन पे पहुंच गया है और काफी बीड है यहां यह दो गाई अभी चार तरफ सब्ली लोग तो है और अभी रात के दो बज रहे हैं तो लोगों का ट्रेन अभी लेट था और अभी पहुंच है लोगों को दिखा होंगा कि अभी क्या क्या हो रहा है तो फाइनली अभी हम लोग कलकता जंक्शन पे हैं मतलब हावडा में अब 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 लोग बाहर निकले तुबा के टाइम पे अब लगबाग पांच बच चुके हैं यह देखो गाइस बाहर कना जारा कलकता का कि यह देखो गाइस इस्टेशन के बाहर यह एक रेल और लगा हुआ है जो का आपकी फेमस हैं यह देखो बहुत बीड़ है दोस्तों पीछे देख सकते हैं आप लोग तो गाइस आगे आप लोगों के चलते हैं यह देखो गाइस आवड़ा अ आपने आप लोग बाहर आगया है इस के तंसे और देख रहे हुए हैं जान यह दो दो ओ है फूंद फेलिक श्यड़ा चाहर का देख लागा, यह है जान पहुत आप हैं आफेली गाइस कलकता की गलियाँ जहां फे अब हैं , फाइनली गाइस कलकता पहुंच चुके हैं और अब अब लोग जा रहें अब लोग जा रहें मैट्रो इस्टेशन अब लोग अब लोग अब लोग अब लोग जाएंगे ते और वापस इस साइड आना पड़ा है अभी काफी ज्यादा प्रैंक हो रहा है क्र देश एक्र प्रहा हैं आना आना पुर्णाव अब लोग भी क्या आना प्राव लोग जा आना प्रावी काफी के जाओ वोग जाओ अब लोग बदो इस जाफे वाँ पर अब MONझाव जब लोग जायदा विसन घएंवाखी जाएंशन घज घएंवाओग पा-तर चांवाण तो गाइज अभी अब लोग पैदल जा रहे हैं और रास्ता इधर से हैं यह देखो अब तो गाइज अब लोग डेशनिश्वर मंदिर पहुंच चुके हैं यह देखो गाइज काफी जाधा बीड है और यह रहा मंदिर अब लिएच्छ कैंद कर देखो पर साव और बहुत जाधा है यह देखो बहुत जाधा बीड है यहां पर काइज और मंदिर में मूबाइल लाओं नहीं है तो अंदर का वीडियो में बनाने पाया इस तलाब तो दश्रिनेश्वर मंदिर में एक तलाब भी है यहां आने के बाद पता चला है छोड़ा ऐसा तो गाइस अब हम लोग जा रहे हैं यहां से विक्टोरिया मेमोरियल और वहां पे थोड़ा गूम लेते हैं के बाद दो ही यहां पे थो इस अब कर है तो प्रिया आने ड्लाब गड़ आने वे लिवाव झाल झाल तो फाइनली गाईज हम लोग पहुंच चुक है विक्टोरिया मेमोरियल तो गाईज बहुत सुन्दर है विक्टोरिया मेमोरियल और इधर चारो तरह फीड फौदे अग्दम भरे बरे हैं और बहुत मज़ा रहा है यहां पर यह देखो गाईज यहां की सुन्दर था और यह रही विक्टोरिया रानी तो गाईज साम काफी ज़्यादा हो गया है तो अब लोग घर निकल रहे हैं और सुबह जाना भी है अब ट्रेन पकड़ना है जलते गाईज आगे तो फाइनिली गाईज अब हम लोग कोलकता से निकल रहे हैं कल काफी ज़्यादा गूम लिये थे और बैटरी भी काफी डॉन हो गया था और मेरे फिछे देख सकते हैं कि गंगा न दिया है और यहीं से अभी हम लोग बैठ के जाएंगे काफी लेट तक कल घुमें काफी ज़्यादा तब्यत खराब लग रहा था रात में तो गाईज काफी अच्छा लगा कोलकता आके मजा आया आप लोग वीडियो में तो दिखी गया होगा तो गाईज आभी तिखाता हूं आगे कि क्या क्या होगा बने रही ब्लॉग में तो कि एदेखो गाइज हाबडा कोलकता का फेमस प्रिच अपिन अगे कि हा उसका बॉर्ट को कि आपी नंदी क्या है हो था आप तो गाइज उस साइट से हम लोग इस साइड आ गया है और आड़ा प्रीज के पास है काफी मज़ा आया अभी हम लोग बोट के आये बहुत किराय कम है सिर्फ छे रुप्या तो मज़ा आ रहा गाई काफी मज़ा आया काफी अच्छा लगा अब लोग रेलवे स्टेशन पर आ गया है ठीकेट तो हो गया और थोड़े ही देर में हम लोग बहुत चले जाएंगे तो कैस आप लोगों को अगर वीडियो पसंद आयो तो लाइक एंड कॉमिट एंड सेर जरूर किजेगा और सब्स